स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही चैनल Massab ki Pathshala में। इस वीडियो में हम देखेंगे Postal Ballot, डाक मतपत्र क्या है, आपको कैसे डालना है, कौन-कौन डाल सकते हैं Postal Ballot, फॉर्म बारह तेरह ए बी सी डी क्या है और आपको किस तरीके से कहाँ से मंगाने हैं और क्या-क्या करना है, किससे वो अप्रूव करवाने हैं। Postal Ballot खास वोटर के लिए हैं, जैसे कि सरकारी अधिकारी, सैन्य बल, सशस्त्र पुलिस बल चुनाव ड्यूटी के समय जो लगे हुए हैं, अपने राज्य से बाहर तैनात अधिकारी या उनकी पत्नियों के लिए, देश से बाहर कार्यरत सरकारी अधिकारियों के लिए हैं। पहले से ही चुनाव आयोग ये डिसाइड कर लेता है कि कितने Postal Ballot की आवश्यकता पड़ेगी, तो पहले से ही पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध होते हैं। इलेक्ट्रॉनिक और डाक सेवा से मतपत्र भेजे जाते हैं और जहां पर इलेक्ट्रॉनिक सेवा से नहीं भेजे जा सकते हैं वहां पर डाक सेवा से भेजे जाते हैं। मतदान कार्मिकों के लिए मत देने की व्यवस्था भी है। अधिकारी कर्मचारी जिनकी ड्यूटी विधानसभा सामान्य निर्वाचन 2022 में लगी हुई है, वे संबंधित रिटर्निंग ऑफिसर आरओ से सीधे प्रारूप 12 पर डाक मतपत्र की मांग करेंगे। प्रारूप 12 पूर्ण रूप से भरकर मतदान की तारीख के 7 दिन पूर्व तक संबंधित आरओ को भेजना होगा। प्रारूप 12 में अन्य विवरणों के साथ-साथ निर्वाचक नामावली की भाग संख्या एवं मतदाता की क्रम संख्या सही सही भरी जाए। प्रारूप 12 पूर्ण रूप से भरकर उसके साथ निर्वाचन में लगे ड्यूटी के प्रमाण पत्र की छायाप्रति एवं पहचान के लिए एपिक अथवा माननीय आयोग द्वारा निर्धारित 11 विकल्पों में से एक विकल्प संलग्न करना अनिवार्य होगा। तो ये जो Postal Ballot मंगाना चाहते हैं उनके लिए फॉर्मेट है, और जो सेकंड प्रशिक्षण में जाएंगे जिनकी ड्यूटी लगी हुई है उनको वहाँ पर ही दे देना है ये भर के। प्रेषिति यहाँ पर विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र के लिए है, तो यहाँ पे विधानसभा का लिख देंगे, जैसे मान लीजिए 79 सादाबाद, तो 79 सादाबाद लिख दिया। रिटर्निंग ऑफिसर महोदय, मैं अपना नाम लिखेंगे। विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र से लोकसभा या विधानसभा के लिए होने वाले निर्वाचन में अपना मत डाक द्वारा देना चाहता हूँ। मेरा नाम संसदीय निर्वाचन क्षेत्र, संसदीय निर्वाचन क्षेत्र का लिखेंगे यहाँ पे, जैसे 18 हाथरस, 18 हाथरस में समाविष्ट, यहाँ पे विधानसभा का लिखेंगे उनासी सादाबाद, 79 सादाबाद लिखेंगे। पहले, सबसे पहले में संसदीय क्षेत्र का और उसके बाद में विधानसभा क्षेत्र का। अगर संसदीय क्षेत्र आपको नहीं पता है तो खाली विधानसभा क्षेत्र लिख दीजिए।
विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र की निर्वाचक नामावली के भाग संख्या, जो भी भाग संख्या है, जिस वोटर लिस्ट में आपका नाम है उसकी भाग संख्या सबसे ऊपर लिखी होगी। वहाँ पे भाग संख्या में क्रम संख्या, जिस भी क्रम संख्या पर है वो यहाँ पे क्रम संख्या लिखेंगे, पर प्रविष्ट है। मुझे मतपत्र निम्नलिखित पते पर भेजा जाए। अपना पूरा एड्रेस लिखेंगे जिस पर आपको मतपत्र चाहिए, स्थान लिखेंगे, तारीख लिखेंगे, नीचे भवदीय अपना नाम, मोबाइल नंबर और साइन आपके। तो ये आपका बारह नंबर प्रारूप हो गया। चाहे आप Postal Ballot मंगा रहे हैं, चाहे आप वहीं पे जमा कर रहे हैं। संबंधित आरओ के द्वारा प्रारूप बारह पर Postal Ballot हेतु मांग पत्र प्राप्त होने पर परीक्षणोपरांत निर्धारित पंजिका पर विवरण दर्ज करते हुए डाक मतपत्र हेतु प्रारूप बारह पर अंकित किए गए पते पर प्रेषित किया जाता है। क्या क्या किया जाएगा? तेरह ए घोषणा पत्र, तेरह बी छोटा हरा लिफाफा, तेरह सी बड़ा पीला लिफाफा एवं तेरह डी अनुदेश भेजा जाता है। तेरह ए घोषणा पत्र को विधिवत भरकर उसमें डाक मतपत्र का क्रमांक लिखते हुए सक्षम अधिकारी या कार्यालयाध्यक्ष से प्रमाणित हस्ताक्षर एवं मोहर सहित कराना अनिवार्य है। डाक मतपत्र पर अपना मत अंकित करने के बाद तेरह बी छोटे हरे लिफाफे में इसे रखते हुए गोंद से चस्पा करके लिफाफे पर डाक मतपत्र का क्रमांक अंकित करना अनिवार्य है। तेरह सी बड़ा पीला लिफाफे में प्रमाणित घोषणा पत्र तेरह ए एवं तेरह बी छोटे हरे लिफाफे में, जिसमें डाक मतपत्र पर मत देने के बाद रखकर चस्पा किया गया है, को रखना अनिवार्य है। यदि महिला मतदाता है तो तेरह सी पर बड़ा पीला लिफाफे के ऊपर मोटे अक्षरों में डब्लू लिखा जाएगा। अब हम देखिए सारे ये लिफाफे देखते हैं। देखिए ये तेरह ए है। देखिए सबसे पहले निर्वाचक द्वारा घोषणा, यहाँ पर निर्वाचन क्षेत्र की संख्या लिखी जाएगी, विधानसभा के लिए निर्वाचन है। ये ऊपर वाला तभी प्रयोग में लाया जाएगा जब वो साइन कर सकता है। नीचे वाला फॉर्मेट तब प्रयोग में लाया जाएगा जब जो मतदाता है वह साइन नहीं कर पाता है, तो नीचे वाला फॉर्मेट प्रयोग में लाए। मैं एतद द्वारा घोषणा करता हूँ कि मैं वह निर्वाचक हूँ जिसे, यहाँ पर Postal Ballot का नंबर लिखा जाएगा, क्रम संख्या वाला डाक मतपत्र उपवर्णित निर्वाचन में जारी किया गया है। यहाँ तारीख लिखेंगे या निर्वाचक के हस्ताक्षर और पता लिखा जाएगा। अब हस्ताक्षर का अनुप्रमाणन करवाना है, ये वेरीफाई कर रहे हैं आपके हस्ताक्षर। अब इस फॉर्म को आपके जो विभागाध्यक्ष हैं, गजटेड ऑफिसर, वो इसको वेरीफाई करेंगे। यहाँ पे विभागाध्यक्ष के हस्ताक्षर आ जाएंगे, उनका पद आ जाएगा और उनका पता आ जाएगा, और यहाँ पर जो स्थान है वहाँ पर स्थान और तारीख लिख देंगे।
उपयोग में लाई जाने वाला निर्वाचक स्वयं हस्ताक्षर नहीं कर सकता तो यहाँ पे उसका अनुप्रमाणन करता, जो अनुप्रमाणन करता कोई और होगा जो साइन करेगा, वो यहाँ पर भरेगा। उसके बाद में नीचे यहाँ पर प्रमाण पत्र को नीचे अनुप्रमाणन करता जो गजिटेड ऑफिसर जो ऊपर उसने साइन किए थे या विभागाध्यक्ष जो भी संबंधित सक्षम अधिकारी होगा वो प्रमाणित करेगा। ये तेरह ए आपकी घोषणा तैयार हो गई। इसके बाद में आपको ये Postal Ballot पेपर मिलेगा। इसी Postal Ballot का नंबर है जो फोर एट एट सेवन, यही आपको तेरह ए में यहाँ पर लिखना है, फोर एट एट सेवन क्रम संख्या वाला डाक मतपत्र। यहाँ पर आप टिक लगाएंगे, जिस कॉलम को भी जिसको भी वोट देना चाहते हैं आप उस पर टिक लगाएंगे। मान लीजिए राइट या क्रॉस कुछ भी लगा दीजिए, एक एक पे टिक लगाना है और आपको इसको मोड़ के बैलेट पेपर को आपको इसमें रख देना है, Postal Ballot पेपर इसके अंदर रख देना है और इसको बंद कर देना है। अब इसके बाद में आपको तेरह ए और जो तेरह बी था छोटा लिफाफा उसको तेरह सी में रखना है। इस एक तेरह डी और मिला होगा तो तेरह डी को आपको ये मार्गदर्शन के लिए है, निर्वाचकों के लिए, इसको नहीं रखना है, इसको आपको अपने पास रखना है। ऐसे अधिकारी कर्मचारी जो जनपद की मतदाता सूची में पंजीकृत और निर्वाचन ड्यूटी में लगे हुए हैं, उनके लिए डाक मतपत्र से मत दिए जाने की व्यवस्था उपरोक्तानुसार ही है, परंतु उनके लिए पोलिंग पार्टियों के द्वितीय प्रशिक्षण के समय प्रशिक्षण केंद्र पर बनाए गए फैसिलिटेटर सेंटर पर विधानसभावार मतदान की व्यवस्था सुनिश्चित की गई है। वे द्वितीय प्रशिक्षण के समय अपने साथ प्रारूप बारह ठीक प्रकार से भरकर अपने साथ ड्यूटी पत्र की छाया प्रति एवं पहचान हेतु एपिक या माननीय आयोग द्वारा निर्धारित ग्यारह विकल्प में से कोई एक विकल्प लेकर उपस्थित होंगे। फैसिलिटेटर सेंटर पर प्रारूप तेरह ए के प्रस्तुतिकरण हेतु अधिकारी नियुक्त रहेंगे, उनसे प्रमाणीकरण करा सकते हैं। ऐसे अधिकारी कर्मचारी जो अन्य जनपदों के मतदाता हैं, वे समय से Postal Ballot की मांग संबंधित जनपद के आरओ से करते हुए डाक मतपत्र प्राप्त होते ही उपवर्णित बिंदु संख्या एक से लेकर आठ तक का अनुपालन सुनिश्चित कर वहाँ के आरओ को भेज दें। तो इस तरीके से आपको Postal Ballot का यूज करना है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.